हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल meenakshiexpress में। और आज हम इस तरीके की साड़ी से बनाने जा रहे हैं खूबसूरत सी चीज़, जो इस तरीके की बॉर्डर और पल्ले वाली साड़ी होती है या फिर किसी भी तरीके की साड़ी। इसके लिए बस हमें चाहिए एक साड़ी और साड़ी के नीचे लगाने के लिए एक अस्तर, क्योंकि जो साड़ी है वो थोड़ी ट्रांसपेरेंट है। अगर आपकी साड़ी मोटी है जिसमें से आर पार नहीं दिखाई देता तो आप बिना किसी अस्तर के भी यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो अस्तर की जगह साड़ी से ही मैच करती हुई कोई दूसरी साड़ी भी यूज़ कर सकते हैं। जो ये साड़ी है ये मेरी बॉर्डर और पल्ले की साड़ी है, बाकी साड़ी जो है वो प्लेन है। जो ये साड़ी है इसका जो कपड़ा है वो बहुत ज़्यादा हार्ड है और ये जो गर्मी है ना, जो आजकल की गर्मी है, उस गर्मी में बिल्कुल नहीं पहना जाता और बहुत जैसे काटती है साड़ी, तो इस तरीके की है, तो ये साड़ी मेरी पहनी नहीं जाती है। इसलिए मैंने सोचा चलो इस साड़ी का कुछ ना कुछ बनाया जाए। अगर आपके पास भी कोई इस तरीके की साड़ी रखी हो तो आप उनका भी बना सकते हैं। लेकिन साड़ी का कुछ भी बनाने से पहले आप ये देख लीजिए कि साड़ी आपकी ड्राई क्लीन वाली है या फिर आप उसे होम वॉश कर सकते हैं। अगर आपकी ड्राई क्लीन वाली साड़ी है तो जो भी चीज़ आप बनाएंगे उसको आपको ड्राई क्लीन ही कराना पड़ेगा। तो इस साड़ी से मैं बनाने जा रही हूँ cushion. मैं इस साड़ी का जो पल्ले वाला पार्ट है वो ज़्यादा यूज़ करूँगी। तो मैंने साड़ी में से पल्ले में से जो मेरा डिज़ाइन है उस डिज़ाइन को मैंने निकाल के अलग कर लिया है और इस डिज़ाइन को मैं जो cussion है उस cussion के ऊपर लगा दूँगी ताकि जो मेरा जो cussion है वो थोड़ा डिज़ाइनर सा बन जाए। जो भी आपका cussion का साइज़ है, जिस भी साइज़ का आप cussion बना रहे हैं उस साइज़ से जो तैयार कवर है दो इंच एक्स्ट्रा रख के आप अपने कवर को काट लेंगे। जो भी डिज़ाइन आपको जैसा भी बनाना हो वैसा आप ले सकते हैं। जैसे मेरे पास में इसमें जो है आगे का पल्ला बचा हुआ है तो मैं इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है वो पूरा cussion के साइज़ का ही लूँगी। जो नीचे वाला पल्ला था उसको मैं दूसरे cussion में अटैच कर दूंगी। बाकी cussion कवर किस तरीके से बनाते हैं अगर आपको डिटेल में पता करना है तो मेरी जो ये वीडियो है इस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। इसमें मैंने पूरा डिटेल में बताया हुआ है कि cussion कवर जो है किस तरीके से बनाते हैं। इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप इस वीडियो को देखकर cussion कवर को डिटेल में बना सकते हैं। इस वीडियो में मैं डिटेल प्रोसेस नहीं दिखा रही हूँ, ये छोटी सी वीडियो मैंने बनाई है, बस इसमें मैं आपको डिज़ाइन दिखा रही हूँ कि किस तरीके से मैंने जो है पल्ले का और बॉर्डर का यूज़ करके cussion को बनाया है। मेरे जो चार cussion हैं वो मेरे इस पल्ले वाले डिज़ाइन से ही बन गए हैं और जो बाकी के cussion हैं वो मैंने बॉर्डर के से डिज़ाइन बनाकर तब उसको बनाए हैं। इसके नीचे जो मैंने अस्तर का कपड़ा यूज़ करा है वो मेरा मैरून कलर का प्लेन कपड़ा मैं यूज़ कर रही हूँ। आप कोई साड़ी भी यूज़ कर सकते हैं। cussion कवर बनाने के बाद में भी मेरा इसमें थोड़ा सा कपड़ा बच जाएगा, तो उसका आप चाहें तो मसंद बना सकते हैं, जो वो गोल वाले तकिए होते हैं उनका कवर बना सकते हैं। मैं जो है इसका जो बाकी का बचा हुआ कपड़ा है उससे मैं जो टेबल का रनर होता है वो मैं रनर बनाऊंगी और जब मैं रनर बनाऊंगी तो उसकी भी वीडियो आपके साथ में शेयर ज़रूर करूंगी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। तो ये हमने cussion जो है काट लिए हैं और काट के मैं इनको फटाफट से सिल लेती हूँ और सिलने के बाद में आप ये देखिए कितना सुंदर cussion जो है वो बन के तैयार हो गया है। ये देखिए बॉर्डर से मैंने इस तरीके से डिज़ाइन बना दिया है और ये cussion कवर जो है मेरे इस तरीके से बन गए हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। Thank you.